नमस्कार दोस्तों मैं नरदे सिंग और स्वागत आपका हमारे चैनल नोलेच ओप अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसको पुझरूब प्रेस कर लीजिए इस वीटियों दर बात करने वाला ह है दोस्तों मेरे पास एक 9 साल पुरानी हार्ड रेग है और मैं अब उस हाड़रे को किस परकार यूज ले रहा हूं अगर आप भी यह जानना चाहते हैं अगर आप यह पास कोई 5 साल 6 साल 8 साल प्रें हाड रेव हैं तो उसको किस परकार उप्योग लें क्योंकि जो हाड़ अगर दोस्तों पुरानी हो जाती है वह इतनी त्रस्टेट नहीं रहे दिए उसमें आप ज्यादा इंपूटेंट डाटा नहीं रख सकते हैं अगर ज्यादा इंपूटेंट डाटा रखा हाड़रे फेल हो गई तो क्या करोगे तो उसके साथ कुछ मैं आपको कुछ लग प आप 5 शाल या 6 साल तो सबसे पहले बेन सेंटर किजिए कि आपके हाड रिम बेंट स्क्राइब अगर में एक वीडियो बना रखी कि तो आप वीडियो देख सेंगा तो बैट सेंटर दोस्तों क्या होता है कि आपके अगर वह ज्यादा बेंट सेंटर है तो उसे इंपूटे कर नमबर टू अगर दोस्तों आप पुरानी हार्ड्राइग को बेचना चाहते हैं तो उसको पूरी तरह फॉर्मेट करके बेचनी चाहिए मतलब जो आप यह नॉर्मल तरह तो फॉर्मेट करते ऐसा नहीं ऐसा से जो डाटा होता है वो रीकवर हो सकता है अगर आप बहुत इ जब तक जो डाटा होता है ना नेड़ री-्राइट नी कर लेता जब तक खत्रा बने रहे तो अगर मेरी स्ला मारे दोस्तों तो आपको पुराणी हार्ड्राइव है जो बत इस हैंसलित आपके मूस्त इंपोर्स देटरा आ है उसको नहीं बेचना चाहिए अगर अगर मेरी नमबर चार वे तुस्तों अगर आपको हार्ड्रीव है तो इम्पोटेंट डाटा ने रखे ऐसा डाटा नहीं रखे जो रिकावर ने हो सकता फॉर एक्सांपल जो मेरी पुराने हार्ड्रीव है उसके अंडर 300GB फिल्म है तो अगर वो अभी हार्ड्रीव से 9 नमबा साल चल प्रेश हो जाए खतम हो जाए तो मैं जो फिल्म है वो वापस इंटरेट से डाउनलोडिंग कर सकता हूं तो उस मुझे वह खत्रा नहीं है करेस्भी हो जाए लेकिन अगर मैं उसके ऐसी डाटा रखता हूं चो मुरी कवर नहीं कर सको क्यों दोस्ते के मैं आपको रियल बा तो कुछ भी कर लीजिए यह मैं रिल एक्स्पिरियंस है डाटा दोस्तों फॉर्विट होके रिक वैसा होने वाला है नहीं तो इंपुटेंट डाटा नहीं रखे है नमबर चार नमबर पाज दोस्तों देकि अगर आपास प्राइं हार्ड्रिव है और ऑपरेटिंग है उसके लिए आप एक SSD का यूज जरूर करें और नमबर 6 पे उसको अगर पर फुराण हार्ड्रिव है तो आप उसको बेकप की तोर पर यूज़ कर सकते हैं जैसे विंडोस 10 का बेकप बना लीजिए जितने भी जीविगा है और पुरा हाड्रिव में डाला और उसको आप आप एक निकाल लगकर अलग रख लिए ऐसा नहीं कि उसको कंप्यूटर अंदर रखेंगे नहीं उसको अलग से रख लिए जब भी कंप्यूटर कुछ हो तो आप उसको वाकस इस्टों कर सके ठीके दोस्तों यह हुआ नंबर 6 और नंबर 7 दोस्तों आप अगर आपकर आप आप उसके एक एक्सप्रियंस कर सकते हैं जैसे कि मेरे पास पुराने हाट्रेव की में यह वाली नौ साल पराण अब इसको अंदर डाल दी है लिए बहुत चलना हूं इसको वाकस पुराने कंप्यूटर ने डालने माला है क्योंकि अभी हमें 2 TV हाट्राइग और लेके आए है क्योंकि ने आप करने जाते हैं तो आप अइक्सप्रिमेंट करना चाहते हैं मैं जब तो मेरे बाताया पूरी पुराने हार्ट्राइब कर देखें तो यह साथ टाइप के एक्टिविटी करता हूं उपनी पुराने हार्ट्री गरेंदर तो यह साथ चीजा आप कर सकते हैं जो यह आपको पता है यह इस वीडियो कंदर तो यह बहुत ही अच्छी जीजे दोस्तों अप्लाइक करेंगे अपनी हार्ट्राइब पेंदर तापकर नोलेज इंक्रेस होगा और नोलेज भीड़ेगा अगर आप वह जान करें पर संदे प्लीज इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल सब्सक्राइब यू करें थैंक्य सब्सक्राइब परोने चुग करेंगे एलो भाइक करेंगें हाज़ेगार रियागेक करेंगेस्स